Very good morning student. Student, कल मैंने आप लोगों को लाइव क्लास में Exercise-5.4 एक्सप्लेन किया था, लेकिन मोस्टली बच्चों ने इस वर्क को अभी तक सो नहीं किया है, तो इसीलिए मैं आपको एक बार फिर से इस वीडियो में इस, अ, एक्सरसाइज को एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि जो भी प्रॉब्लम है आपकी वो क्लियर हो जाए। So let's start now. Student, as you all can 5.6 में ये जो क्वेश्चन है फर्स्ट, यहाँ पर आपको इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में राइट करना है। तो एक्सपेंडेड फॉर्म में स्टूडेंट राइट करने के लिए क्या करते हैं, एक्सपेंडेड फॉर्म में राइट करने के लिए हम इन्हें नंबर्स को वन बाय वन राइट करना स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है 0.48, तो आपने फर्स्ट नंबर राइट किया यहाँ पर, फिर प्लस लगाएँगे और उसके बाद वाला नंबर लिखेंगे। तो नेक्स्ट नंबर क्या था, 4। लेकिन याद रखना है यहाँ पे पॉइंट के बाद 4 8 आ रहा है, तो पॉइंट के बाद के नंबर को थोड़ा अलग तरीके से लिखना होता है। तो पॉइंट के बाद जस्ट बाद का जो नंबर होगा आप उसे राइट करेंगे और नीचे 10 राइट करेंगे, ठीक है। पॉइंट के बाद अगर जो फर्स्ट नंबर आता है तो फर्स्ट नंबर के नीचे 10 राइट करते हैं। फिर जो सेकंड नंबर आता है, सेकंड नंबर के डिनोमिनेटर में हम लोग 100 राइट करेंगे। जो थर्ड प्लेस पर आएगा तो 1000 करेंगे, फोर्थ प्लेस पर आएगा तो 10,000 करेंगे। ऐसे ही हम लोग उसके नीचे नंबर डिनोमिनेटर में नंबर को राइट करते चले जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर क्या किया इन्हें, और ये तो एक तरीका हुआ। और उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, जीरो को सच एस लिखेंगे, प्लस जो लगा हुआ था यहाँ भी लगा हुआ है। फोर अपॉन टेन के प्लेस पर क्या करेंगे, यहाँ पे 0.4 राइट कर देंगे, ठीक है। 0.4 क्यों? आ, क्योंकि यहाँ पर 1 के बाद कितना ज़ीरो था, ओनली 1 ज़ीरो है, तो जो पॉइंट लगेगा वो एक नंबर के बाद लगेगा। आफ्टर अ नंबर क्या लगेगा, पॉइंट लग जाएगा। तो यहाँ पर आपने 4 के पहले क्या लगा दिया, पॉइंट लगा दिया, ठीक है। और ये ज़ीरो तो लिख ही देते हैं, जैसे अगर मैंने यहाँ पे फोर, अ, पॉइंट फोर लिखा है तो ज़ीरो तो हमें लिखना ही पड़ता है, ठीक है। अगर किसी भी नंबर के आगे कोई नंबर नहीं बच रहा पॉइंट वाले नंबर के आगे, तो हमें ज़ीरो अपने मन से लगा देना होता है। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होंगे कि ज़ीरो कैसे आ गया। अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे आपने नेक्स्ट नंबर लिखा 8, और 1 के पीछे कितने ज़ीरो हैं, 1 के पीछे 2 ज़ीरो हैं, तो आपका जो पॉइंट लगेगा वो 2 नंबर्स के बाद लगेगा। लेकिन आपके पास तो सिर्फ एक ही नंबर है, तो क्या करेंगे आप यहाँ पर एक ज़-, अ, ज़ीरो बढ़ा लेंगे। आपने क्या किया, इसके आगे एक ज़ीरो लिख दिया, तो अब आप आराम से 2 नंबर के बाद पॉइंट लगा सकते हैं। तो 1 एंड 2 आपने यहाँ पॉइंट लगाया, और मैंने अभी बताया अगर पॉइंट के पहले कोई नंबर ना हो तो ज़ीरो लिख सकते हैं यहाँ पे। ये तरीका होता है डेसिमल के नंबर को लिखने का। तो ये हो गया।
इस तरह से आपने यहाँ पर इसे राइट कर दिया। बिल्कुल इसी तरह से आप यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर बी में कैसे करेंगे। Zero plus six upon ten plus nine upon hundred plus three upon thousand, फिर इक्वल लगा देंगे। Zero plus zero point six plus zero point zero nine plus zero point zero zero three, ठीक है, ये इसका सोल्यूशन हो जाएगा बी का। बिल्कुल ऐसे ही आप इसे अपनी कॉपी में राइट करेंगे। क्लियर हुआ? अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम नंबर सी है। सी को कैसे करेंगे, इसका सोल्यूशन क्या हो जाएगा, one plus five upon ten plus eight upon hundred plus four upon thousand, या फिर क्या लिख सकते हैं, one plus zero point five plus zero point zero eight plus zero point zero zero four, ठीक है, ये हो जाएगा इसका सोल्यूशन सी का। और बिल्कुल इसी तरह से हम लोग क्या करेंगे, प्रॉब्लम नंबर डी का भी सॉल्यूशन राइट करेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है 195.4, तो क्या करेंगे, प्लस करेंगे 100 प्लस हो जाएगा यहाँ पे 90 plus five plus four upon ten, या फिर राइट कर सकते हैं hundred plus ninety plus five, just a minute, plus five plus zero point four, ठीक है, यहाँ पर इसको इस तरह से भी राइट कर सकते हैं। तो ये इसका सोल्यूशन हुआ। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपको एक्सपेंडेड फॉर्म में गिवन है नंबर और इन्हें आपको शॉर्ट फॉर्म में राइट करना है, ठीक है। ये एक्सपेंडेड फॉर्म में गिवन है तो आपको क्या करना था, शॉर्ट फॉर्म में राइट करना है। बहुत आसान है, बी से स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ पे है फाइव, फाइव हंड्रेड, फिर फोर्टी एंड थ्री, तो आप लिख सकते हैं इसको five hundred forty three point क्या आ जाएगा यहाँ पे सिक्स ज़ीरो सेवन। यहाँ पे बीच में ज़ीरो क्यों आ गया, देखिए यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स हुआ तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स के बाद क्या नंबर कोई आना चाहिए था, ज़ीरो पॉइंट और एक ज़ीरो के साथ फिर कोई एक नंबर आना चाहिए था ना। यहाँ पर पहले कोई भी ज़ीरो नहीं है इसके साथ, तो एक ज़ीरो वाला नंबर आना चाहिए था, मतलब कोई भी ऐसा नंबर आता जिसके पास एक ज़ीरो होता और वो नंबर लिखा होता, और उसके बाद दो ज़ीरो वाला नंबर आता। लाइन से अगर आता तो आप क्या करते, पहले सिक्स लिखते, फिर जो इसके बाद का नंबर होता उसे लिखते, फिर सेवन को लिखते। यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं, तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, डायरेक्ट Five hundred forty three point six zero seven write कर दिया। और यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे eight two seven point five zero one और लास्ट में यहाँ पे क्या करेंगे, twenty five point zero six seven. मुझे कैसे पता चला कि सिक्स पहले आएगा? देखिए टेन वाला पहले आना चाहिए था ना, लेकिन यहाँ हंड्रेड और थाउजेंड आ गया पहले, तो टेन वाले के लिए हमने यहाँ पर एक ज़ीरो राइट कर दिया। जो नंबर इसके नहीं होता, स्किप होता है, उसके लिए ज़ीरो राइट कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये इसका सोल्यूशन हो गया। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे ऑलरेडी ये फिल है, तो फिल इन द ब्लैंक्स को आप सेल्फ फिल कर सकते हैं। और फिर देखते हैं question number four. Question number four में आपको क्या करना है, यहाँ पर प्लेस वैल्यू राइट करनी है, जो भी नंबर यहाँ पर अंडर लाइन है। तो जैसे यहाँ पर अंडर लाइन था टू का, तो टू आपको पता है कि पॉइंट के बाद कितने प्लेस पर आ रहा है, थ्री प्लेस पर आ रहा है। तो टू के डिनोमिनेटर में क्या राइट कर देंगे, थाउजेंड राइट करेंगे, वन के पीछे तीन ज़ीरो लिखेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट नंबर है यहाँ पे three point eight four one है, तो एट है वो वन प्लेस पर आ रहा है, तो वन के नीचे कितना ज़ीरो, टेन आ जाएगा। तो एट अपॉन टेन इसका क्या हो जाएगा, प्लेस वैल्यू हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, एट, यहाँ पर लिखेंगे एट अपॉन टेन, ठीक है। आप जैसे भी राइट कर सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं एट अपॉन टेन, तो कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट है सेवन की प्लेस वैल्यू लिखनी है, तो सेवन का प्लेस वैल्यू सेवन ही हो जाएगा। और नेक्स्ट डी में आपको राइट करनी है फाइव की प्लेस वैल्यू। तो देखिए फाइव क्या पॉइंट के बाद थ्री प्लेस पर आ रहा है, पॉइंट के बाद थ्री प्लेस पर आ रहा है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, फाइव अपॉन थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे वन की प्लेस वैल्यू राइट करनी है, तो पॉइंट के बाद वो सेकंड प्लेस पर आ रहा है, तो वन के पीछे दो ज़ीरो मतलब वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको इसे अपनी कॉपी में सॉल्व करना है। सारे वर्क को आप कॉपी में सॉल्व करेंगे और साथ ही बुक में भी इसे राइट करेंगे, ठीक है। जो वर्क बुक में राइट नहीं कर सकते हैं, ज़्यादा स्पेस नहीं है, तो आप उसे कॉपी में सॉल्व करेंगे। So student, now it's enough for today. In next video I am taking the new exercise.